इस साल दिपावली 24 अक्टूबर को मिनाई जाएगी लेकिन इस बार दिपावली पर सूरे ग्रहन लगेगा 27 साल बाद ऐसा हो रहा है कि हिंदू धर्म के सबसे बड़े त्योहार दिपावली पर इस ग्रहन का साया रहेगा हिंदू पंचां की मुताबिक दिवाली पर्व कार्तिक अमावस्या के दिन मनाया जाता है हाला कि पर्व की शुरुवाद धंतेरस से ही हो जाती है जिसके बाद नरक चतुरदशी, फिर दिपावली, गोवर्धन पूजा और भाईदूष तक स्योहार की रोशनी जगमगाती रहती है इस साल कार्तिक अमावस्या 24 से 25 सक्टूबर को मनाई जाएगी जिसमें दिपावली 24 सक्टूबर को मनाई जाएगी तो सूरी ग्रहन 25 सक्टूबर को लगेगा सूरी ग्रहन के कारण गोवर्धन पूजा 25 सक्टूबर को नहीं बलकी 26 सक्टूबर को होगी जोतिश गर्णा के मुताबिक 25 अक्टूबर को गोबर्धर पूचा के दिन खंड ग्रास सूरे ग्रहन रहेगा भारत में ही ग्रहन की शुरुवात शांग 4 बच कर 15 मिनट से 5 बच कर 30 मिनट के मध्य होगी ग्रहन का सूर तक सुभे 4 बच कर 15 मिनट पर लग जाएगा जो ग्रहन के समाप्त होने के साथ ही खत्म होगा हालकि सूरे ग्रहन का प्रभाव दिपावली पूजा पर नहीं पड़ेगा फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही तमाम इस तरह की और वीडियो के लिए आप लोकमत हिंदी को सबस्क्राइब जरूर कीजिए